के लोग हैं, इनको सिस्टम पर कोई भरोसा नहीं है, न्यायपालिका पर कोई भरोसा नहीं है, एजेंसियों पर कोई भरोसा नहीं है, देश के संविधान पर कोई भरोसा नहीं है। पंजाब के अंदर किस तरह से भारत विरोधी ताकतों को संरक्षण दे रही है आम आदमी पार्टी की सरकार, ये किसी से छुपा है क्या? इतने दिनों तक कानून का मजाक उड़ाते रहे, सिस्टम का मजाक उड़ाते रहे, और आज जब कानून का हाथ उनके गिरेबान तक पहुंचा है तो उन्होंने जो किया है वो भर रहे हैं। चुनाव का वक्त है, आम आदमी पार्टी एक सेंटीमेंट उभार कर चुनाव में लाभ लेने का प्रयास कर रही है, लेकिन दिल्ली और देश की सम्मानित जनता इस बात को बहुत अच्छी अच्छी तरीके से समझती है। निश्चित तौर पर ऐसी जो घटनाएं हो रही हैं, आज पूरा देश देख रहा है। उस गिरफ्तारी पर अन्ना जी के बयान को पता नहीं है आम आदमी पार्टी के लोगों ने सुना कि नहीं सुना। सख्ती से कार्रवाई करना चाहिए। कानून को हाथ में लेने की स्वतंत्रता किसी को नहीं है। कानून का राज स्थापित है देश के अंदर। एजेंसियां निष्पक्ष तरीके से अपने कर्तव्य का निर्वाह कर रही हैं। तो भ्रष्टाचारियों के पेट में दर्द हो रहा है, परेशानी हो रही है, तो उनके परेशान होने से, उनके बेचारा बनने से कार्रवाई थोड़ो रुकेगी। अपने कर्तव्य का पालन करना थोड़ो एजेंसियां छोड़ देंगी। तो इस तरह का प्रदर्शन जो दिल्ली की सड़कों पर हो रहा है, जिससे दिल्ली की जनता कितनी परेशान है, ऐसे प्रदर्शन आम आदमी के पार्ट, आम आदमी पार्टी के लोग बार-बार किया करते हैं। कोई बात नहीं, कर रहे हैं, करें, लेकिन वो ये सोच रहे हों कि ऐसे प्रदर्शन करके और देश की एजेंसी उनके दबाव में आने वाली है, तो ऐसा कतई सही नहीं है।
सर, प्रिया श्रीनेत ने जो आपत्तिजनक ट्वीट किया है उसको लेकर राष्ट्रीय महिला आयोग ने आ, केस दर्ज कर लिया। वहीं सुप्रिया श्रीनेत ने कहा है कि आ, हमारे ट्विटर का एक्सेस जो है कई लोगों के पास है, जब हमें पता चला इस इस तरह का ट्वीट हुआ है तो हमने तुरंत डिलीट कर दिया। सर, किस तरह से देखते हैं इस चीज़?
नहीं, बहुत, बहुत ही गैर जिम्मेदाराना ये बात है, ये जानबूझ के की गई हरकत है। और जिस तरह के बयान और जिस तरह की विचारधारा और मानसिकता कल ट्वीट के माध्यम से सामने आई है देश के, ये कांग्रेसियों के अंदर इसी तरीके का माहौल रहता है और उनकी ऐसी ही मानसिकता है, ऐसे ही माहौल में वो पले हैं, बढ़े हैं और ऐसे ही माहौल में वो जीते हैं, तो इससे ज़्यादा वो सोच भी नहीं सकते हैं। हम लोग महिला आयोग का अभिनंदन करना चाहते हैं, प्रकरण को संज्ञान में लिया है। चुनाव आयोग को सख्त कार्रवाई करना चाहिए और कल तक शक्ति की बात करने वाले कांग्रेस पार्टी के नेता को सामने आना चाहिए। और इस तरह से सड़क छाप बात जो कही है उनके नेता ने, कांग्रेस को तो आकर देश के सामने बताना चाहिए कि अपने नेता के खिलाफ क्या कार्रवाई कर रही है कांग्रेस, या फिर कांग्रेस ही बतावे कि नहीं उसकी भी उसी, वो बयान अधिकृत बयान है, कांग्रेस पार्टी का बयान है। और कांग्रेस पार्टी का अगर बयान नहीं है, अधिकृत बयान नहीं है, तो कांग्रेस पार्टी को सामने आना चाहिए, कार्रवाई करना चाहिए। अगर कांग्रेस पार्टी कार्रवाई नहीं कर रही है तो इसका मतलब यही माना जाना चाहिए कि कांग्रेस पार्टी की वही विचारधारा है और कांग्रेस पार्टी के तरफ से दिया गया उनके प्रवक्ता का ये पूरी तरीके से उनके संरक्षण में कांग्रेस पार्टी के दिया गया ये बयान है।
ABP Ganga, खबर आपकी, जुबान आपकी।